दोस्तों, स्वागत है आप सभी का S.R. LEARNING CENTRE के यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि हमारे सिस्टम में कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल है, कितने जीबी रैम इंस्टॉल है और कौन सा प्रोसेसर है जो हम यूज़ कर रहे हैं, इंटेल का कर रहे हैं या फिर एएमडी का कर रहे हैं। विंडोज़ है तो हम कौन सी विंडो यूज़ कर रहे हैं, विंडोज़ सेवन कर रहे हैं या फिर विंडोज टेन कर रहे हैं, सिक्सटी फोर बिट कर रहे हैं या फिर थर्टी टू बिट कर रहे हैं। तो ये से बहुत से सवाल होते हैं जो कि हमें हमारे कंप्यूटर के बारे में पता होना चाहिए कि हमारे कंप्यूटर में कौन सी विंडो इंस्टॉल है, कितने जीबी रैम इंस्टॉल है और कौन सा प्रोसेसर हम यूज करते हैं। तो इन्हीं सवालों के आंसर हम ढूँढने की कोशिश करेंगे आज के इस वीडियो में। दोस्तों इसके दोस्तों इसको पता करना बिल्कुल आसान है यदि आप जानते हो तो। अगर आप नहीं जानते हो तो इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिए, आपको समझ में आ जाएगा कि हम इन सवालों के आंसर कैसे ढूंढते हैं। तो दोस्तों विंडोज़ के अंदर सिंपल सा मेथड है इसके लिए। सबसे पहला मेथड ये है इसमें कि जो आपका डेस्कटॉप स्क्रीन होती है उस पर आइकन होते हैं, वहाँ पर एक आपको आइकन मिलेगा दिस पीसी। विंडोज़ टेन के अंदर ये दिस पीसी मिलेगा और विंडोज़ सेवन वगैरह यूज करते हो तो हो सकता है उसमें कंप्यूटर नाम से आपको ये आइकन मिले। तो दिस पीसी पर आपको राइट क्लिक करना है, इसको ओपन नहीं करना है। इसके ऊपर राइट क्लिक करोगे तो प्रॉपर्टीज ओपन होता है। जैसे इस पर राइट क्लिक करता हूँ मैं और यहाँ पर ओपन होगा प्रॉपर्टीज, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पर ये एक विंडो ओपन हो जाएगी। ये तो हो गया थोड़ा बहुत सिंपल तरीका। यदि मान लो कि यहाँ पर आइकन नहीं है तो फिर कैसे करोगे, तो उसके लिए आपको जाना है कंट्रोल पैनल में। आपको कंट्रोल पैनल ओपन करना है। कंट्रोल पैनल के अंदर आपको जाना है सिस्टम में। सिस्टम पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप सिस्टम पे क्लिक करोगे ये विंडोज आपके सामने ओपन हो जाएगी। साइड में जो भी आपके सिस्टम में विंडो इंस्टॉल है उसका लोगो दिखाई देगा। यहाँ पर विंडो टेन इंस्टॉल है तो यहाँ पर विंडोज टेन दिखाई दे रहा है। यदि विंडोज सेवन होता है यहाँ पर विंडोज सेवन दिखाई देता। उसके सामने लिखा आ रहा है सबसे पहले देखो यहाँ पर विंडोज एडिशन कौन सा, विंडोज टेन प्रो है। इसमें टेन एजुकेशन भी आता है। इसमें अलग अलग आते हैं जो हम आने वाले कुछ वीडियो में जाने की कोशिश करेंगे ये अलग अलग किस काम के आते हैं और इनमें दोनों में क्या फ़र्क होता है, विंडोज़ टेन प्रो में या फिर विंडोज़ टेन एजुकेशन में, इस तरह से। उसके बाद में टू थाउजेंड नाइनटीन माइक्रोसॉफ्ट कॉरपोरेशन, ये आपको पता है इस कंपनी का नाम है माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ के ऑपरेटिंग सिस्टम बनाती है। उसके बाद में और सिस्टम में, सिस्टम में यहाँ पर मिलेगा आपको प्रोसेसर। आपके सिस्टम में कौन सा प्रोसेसर इंस्टॉल है, तो यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है कि इंटेल का प्रोसेसर है, Intel core I seven, Intel core I seven का प्रोसेसर है, नाइन थाउजेंड सेवन हंड्रेड के C P U, three point sixty gigahertz. तो ये है हमारा इंटेल का C P U, central process unit. उसके बाद में इसमें रैम कितनी इंस्टॉल है, यहाँ पर RAM, random access memory. RAM आपको पता हो तो कंप्यूटर की गति रैम के ऊपर निर्भर करती है। आने वाले कुछ वीडियोस इसी के बारे में डिटेल से जानेंगे कि हमारे सिस्टम में कितनी रैम होनी चाहिए।
तो रैम सोलह जी बी इसमें इंस्टॉल हो रखी है। उसके बाद में देखो सिस्टम टाइप, सिस्टम टाइप क्या होता है इसके बारे में जानेंगे। इसमें 64 बिट ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल कर रखा है, 32 बिट भी आता है, तो आपको 32 बिट करना चाहिए या 64 बिट करना चाहिए, इसके बारे में हम जानने की कोशिश करेंगे, एक अलग से वीडियो में जानेंगे। लेकिन हमारे यहाँ पर जो हमारा आज की इस वीडियो का टॉपिक है कि हम ये कैसे जानें कि हमारे सिस्टम में कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम है। तो यहाँ पर सिस्टम टाइप है आपका 64 बिट, ठीक है। उसके बाद में नीचे पेन एंड टच के बारे में बताया गया, तो आपकी डिस्प्ले यदि इसको सपोर्ट करते हो तो यहाँ पर आपको दिखाई दे। नीचे कंप्यूटर का नेम, डोमेन और वर्क ग्रुप सेटिंग कर सकते हो। कंप्यूटर का नेम आप चेंज भी कर सकते हो। उसके बाद में विंडोज एक्टिवेशन, यदि आपकी विंडो ओरिजिनल है, एक्टिवेट विंडो है, तो यहाँ पर आपको प्रोडक्ट आईडी भी मिल जाएगी और यहाँ से ये विंडोज एक्टिवेट भी मिल जाएगी। यदि विंडो एक्टिवेट नहीं है तो यहाँ पर नॉन एक्टिव आपको आ जाएगा और एक्टिव करने का ऑप्शन यहाँ पर आपको मिलेगा। जहाँ तक मेरा कहना दोस्तों, यदि आप कंप्यूटर में विंडोज़ यूज़ कर रहे हो तो आपको वो क्रैक वर्जन यूज़ नहीं करना चाहिए, आपको विंडोज़ ओरिजिनल ही यूज़ करनी चाहिए। उसका सबसे पहला रीज़न ये है दोस्तों, क्योंकि विंडोज़ हर दिन कुछ ना कुछ नए अपडेट डालते रहते हो तो आप विंडोज़ के साथ अपडेट रहेंगे। सेकंड बात, कोई भी नया वायरस आता है जो कि विंडोज़ के ऊपर अटैक करता है तो विंडोज़ उसके लिए कुछ नए अपडेट डाल के उसको दुरुस्त करने की कोशिश करता है। तो आपको वायरस से चिंता करने की कोई आवश्यकता नहीं होती यदि आपके सिस्टम में विंडोज़ ओरिजिनल इंस्टॉल है तो। उसके बाद में यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा एडवांस सिस्टम सेटिंग, जहाँ पर आप है ना कंप्यूटर नेम में यहाँ पर कंप्यूटर नेम चेंज कर सकते हैं। जैसे फुल कंप्यूटर नेम आ रहा है तो यहाँ पर आप जो भी नेम चेंज करना तो वो चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो कुल मिला के दोस्तों आज की इस वीडियो हम लोगों ने जाना कि हमारे सिस्टम में कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम है, कितनी रैम है और कौन सा प्रोसेसर इसमें लगा हुआ है। उम्मीद है दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें, अगर वीडियो पसंद नहीं आया तो इसको आप डिसलाइक भी कर सकते हैं। Thanks for watching this video.